केंदेने कि ये शौक ते मेनद दे नाल जड़ा भी मकाम ते तक पोंचना होवे इंसान ता पोंच ही जांदा है असी गल करांगे नंगल ती रहन बली दिब्या शर्मादी जिनाने कि नंगल दा ही नाए नहीं से को पंजाब पूरे पंजाब दा नाम रोशन कीता है किस करके नंगल दा नाम रोशन कीता है गल करांगे दिब्या शर्माद नाल पूरा परिवार साधी नाल इस तो तो इसकी आदे के मुझे स्रेस्ट कर तेगरी इंडवीजवल एक्सिलेंस के लिए मिला और यह मेरी जो कॉंटीब्यूशन रही है डिसेबिली सेक्टर में और जो मेरी अचीवमेंस रही है उसको मद्दे रख नजर रखते हो शायद दिया गया है पहली दफ़ा जब आपको पता चला कि आपका नाम इस लिस्ट में आ गया है तो कैसा है फिलिंग थी देखे खुशी होती है जिन्दगी भड की महनत कहीना कहीं रंग लाई है और मेरी एक फ्रे आपका नाम लिया गया किस किस के उपलब्दी को लिए देखिए एक तो मेरा जो काम है जो मैं अगर बात की जाए प्रोफेशन की तो मैं कॉर्परेट राइटर हूं और इंडिया और भार मेरे क्लाइंस हैं तो वह काम और जो मेरा पैशन रहा है डिसेबिलिटी एक्टिव स्टेजिस पर मैं प्रेजेशन देती आई हूं और मैं आर्जी और कंटेंड मैंजर हूं एक ओनलाइन रेडियो स्टेशन रेडियो उडान की जो वन हंडर फिफ्टीन कंट्री में सुना जाता है और खास बात यह कि एक डिसेबिलिटी रेडियो स्टेशन है जो कि मोस्ली दिव्यान जन लोगों दुवारा ही चलाया जाता है और साथ में मैं ग्लू बेल्ट हूं मार्शलाथ कराते में तो यह सभी चीजे और मेंली सेंसिडाइजिंग सेशन जो मैं करती आई हूं स्कूलों में कॉलेजिस में युनिवर्स्टी ऑफिसेज में तो वह अवेरनेस ज स्कूल थे उन्हें पता नहीं थी कि एक परसंद डिसेबिलेटी को कैसे पढ़ाना है तो वह लैक ऑफ अवेरनेस कहूंगी तो तब मुझे छोड़ना पड़ा और स्कूलों नहीं दी और फिर उसके बाद मैंने कॉर्रिस्पॉंडेंटली शुरू किया ममी भापा को पता ल सेंसिटाइजेशन करनी है तो यहीं चोटे चहर में बैटकी मैं सब कुछ करूंगी और आज मुझे लगता है किसी हद तक मैंने कर भी लिए आपके सरकल की बात की जैसे आपने प्रैमरी स्कूल की बात की है तो उसमें आपको पहले किस हसाब से दिक्कत परशानी आती थी अभी आपने जो इतनी बड़ी एचीवमेंट ली है तो इसमें आपको कितना फरक लिख थी देखे तब इतना टेक्नोलीजी का नहीं पता था जब स्कूल छोड़ा क्योंकि जैसे मेरी सिस्टर है ट्विन सिस्टर कावे से शर्मा तो उसके साथ पढ़ते पढ़ते साथ में पढ़ते जब महाल गर्में जो था वह नॉर्मल था फिर इसके बाद जब मैंने थोड़ा ममी बापा रिकॉर्ड करना पापाने तो वह सारी उस स्थी के से बढ़ाई फिर ट्विलत के बार तक मैं टेक्नॉलीजी में इतना शौक है कि सॉफ्ट्वेर्वेर्वेल्य ने तो मुश्किले आई लड़ाई करना है वो एड्मिनिस्टेशन से लड़ाई करना और इधर बहुत जगह पर क्योंकि लोगों में पर अब माइंडसेट चेंज करने की कोशिश कर दियों और हो भी रहे लोगों का अभी परिवार की बात करती हैं परिवार में क्या क्या है इसे सब्सक्राइब करती है तो वह बहुत कीमती है तो वह भी काफी उनसे भी मुझे मोटिवेशन मिली है हमेशा जैसे आपने बताया कि दिव्यार के बर्क में अपने इतनी बड़ी एचीवमेंट की है तो कही लोग ऐसे होते हैं जो अपना श्रीर को तरफ से आप पूरे प्र सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत जादा अलग लग चीजे में कर पाई तो मुझे लगता है आप आपका जो फोकस है वो आपको बदल लेना चाहिए जैसे आम लोग देखके करते हम सुनके कर लेते हैं तो तरीके बदल जाते हैं एम सेम रहता है तो मुझे लगता है लोगों को उस पर ध्यान देना चाहिए कि तरीका बदल लो एम ना बदलो तो जो जो इसने इतना सिंसियरली मेहनत की है इतने वर्षों में मेरा ख्याल है हर क्षित्र में हर चीज का शौक है इसको तो वो रंग लाई है अब और वहाँ स्टेज पर जैसे इसने एवाड लिया तो वहाँ जैसे ये confidence से चल रही थी तो वो confidence इसके हर काम में है वो confidence तो आप सब ने देखा है लाईव देखा है तो मैंने का कि वो तो बिलकुल अंजान जगे थी दिव्या वहाँ मम्मी I counted the steps there were seven steps I had to pass but I did that अब आप सब ने देखा कि वो एक चीज को अगर आप सीख जाता है बंदा तो वो confidently कर सकता है बाकी और इसने क्या किया है वो तो जो लगा मुझे जो इसने खुद कहा मुझे तो सच बताओं मैंने सारी जिंदगी इंग्लिश ही पढ़ाई है जब इसने कहा कि मुझे sensitizing sessions करने हैं तो मुझे उसका इतना meaning नहीं पता था कि vast meaning क्या है उस चीज का छोटा सा meaning तो पता होता है तो लेकिन जब इसने वो किया और इसको लोगों ने approach किया तो मुझे पता लगा कि ये क्या गाम कर रही है और लोगों में इतनी जागरिती पैदा करना कि लोगों किसी के बच्चे में किसी भी तरह कि कोई अगर ये है कुछ भी disability है कोई ऐसी condition है वो लोग छुपा लिते हैं बच्चे को बाहर आने ही नहीं देते और हम जानते हैं ऐसे काफी लोगों को जानते है जैसे समाज में पहले भी होता था भी लड़कें को आगे नहीं आना दे है आगे नहीं जिसमें disability है पर बच्चा और तो बहुत कुछ कर सकता है तो वहां जाके राष्ट्रबती भवन में सच कहूं मुझे कई तरह के disabilities मैंने देखी और देखा कि लोगों ने अलग अलग तरीकों से उनको कैसे जीता है मात दी है मात जी ने अपने जड़ी गालबात दसी है जो कि राष्टरपदी पर बन जाकी ने जज़सारी गालबात देखी सी होते चाड़नल पादसाबी ने के दादी पर अचीवमेंट जी बहुत बड़ी अचीवमेंट है जी तो बहुत खशुश है इस चीज से बागी तो बता ही दिया इसे में अजे मईमीन बता दिया जैसे होता है कि लड़कियों की जो जुकाब होता हुए पिता की तरफ होता है तो आपका किस हसाब से रहा है नहीं ऐसा है कि मैं आपने आभी नोट भी किया होगा मैं बोलता कम हूं मैं लिखता ज्यादा हूं कलम पे मेरा ज्यादा है बोलने पे कम है तो मैं चाहता हूं कि और बोल दे मैं जहां लिखने की बाद लिख देता हूं तो जुकाओ तो हम दोन बहुत गर्व की बात है, इसने नाम रोशन किया है, और वहां पर हमने सारा प्रोग्राम देखा, जैसे जैसे चल रही थी, बैठी हुई थी, बहुत मतलब हुशी हो रही थी, तो ये बहुत बड़ी इसकी अचीवमेंट है, इससे पहले भी इसने बहुत कुछ जीता है, और जहां दिब्या है, वहां साब कुछ पॉसिवल है, जैसे बात करता हूँ, जो मैंने पहले भी मैंने कहा है, तो वो इंग्लिश में कहते हैं, तो टेक दा बुल बाइट्स हॉर्ण्स, कि अगर बैल आ जाए ना हिंदी में, तो उसे सिंग से पकड़ो, इसका ये वो सबसे बड़ी बात इसकी है, और एक और चीज जिसकी मैं बता हूँ, वो है कि सेल्फ परपेल्ट, एक करता है ना, आटोमेटिक, जिसे बाहर की जरूरत नहीं पड़ती, ये ऐसी सक्षियत है, जो अपने आप ही आटोमेटिक काम करती है, ना हमारी जरूरत है इसे, हम बिंक पेर्ट्स तो सर्टनली हम इसका स्पोर्ट के लित्यार रहते हैं, ये कभी वो मौरल स्पोर्ट है, लेकिन जो भी इसकी अचीवमेंट्स हैं, जिसके लिए एवार्ड मिला है, वो तो मैं कहूंगा, हंडर पसंट इसके अपनी है, और जो इनिशेटिव लिए है, उस प्राउड महसूस करते हैं इसके उपर, लास्ट कॉस्टन, दिबिया जिदा जैसे आपने बताया कि आपकी प्राइमरी क्लास की तो जब आप स्टडी कर रहे थे, तो दिक्कत आया थी स्कूल में आपका दिबियां कबर कर लेकर, तो आपके हमारे मादम से सरकारों क्या बो से हो रहा है, और इंप्लिमेंटेशन थोड़ी स्लो है, तो मैं यहीं कहूंगे कि गवर्मेंट ज्यादा अव्यर्नेस क्रियेट करें, ताकि लोग सभी आम लोग भी आगे हैं और इंक्लिूसिव सोसाइटी बने, जहांपे सभी विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन जी सके और आगे भड़ सकें, दस्या की रास्टर पती अवाल लेंड वास्तिरा ने काफी मेंत किती, जो कि इना दी मेंत होना हो, रंग लगाई है, राजपान युजिटि पंजाब नंगडेम